राजस्थान में एक ऐसा मामला सामने आया है जिसने पूरे देश के सिख्षकों की नीद उड़ा दी है। दरसल राजस्थान की भाजपा सरकार प्रदेश के दो सरकारी सिख्षकों से 9,31,50,330 रुपे वसू लेगी। इस भारी भरकम राजपी की रिकवरी के लिए शिख्षा विभाग ने थाने में मामला दर्ज करवा दिया है। खास बात यह है कि जिन दो शिख्षकों से इस राजपी की रिकवरी होनी है वो दोनों आपस में पती पतनी है। इस शिख्षक दमपती से सरकार 9,31,50,330 रुपे वसूलने के दिशा में पिरकरिया शुरूर कर चुकी है। इस भारी भरकम राजपी की रिकवरी के लिए प्राथमी की दर्ज होने के बाद यह मामला सुर्ख्यों में है। आईए जानते हैं इस मामले की पूरी कहानी। 12 के राजपी विध्याले राजपुरा के डमी अध्यापकों और गवन के प्रकरणे में अध्यापक दमपती विश्नुगर्ग और उनकी पतनी मंजुगर्ग पर धारा 420,409 गवन की धाराओं में मामला दर्ज कराया है। जहां 9 करोड का पोशाहार और तनकाखा गवन के मामले को लेकर सरकार ने तुरंत गिरफतारी के निर्देश पुलिस को दिये हैं। पांच हजार रुपए में डमी टीचर रखते थे। विगत 25 वर्षों से सिख्षक दमपती विश्नुगर्ग और पतनी मंजुगर्ग राज की विध्याले राजपुरा में पदिस्थापित हैं। लेकिन दोनों ही विध्याले नहीं जाकर अपनी जगा डमी अध्यापकों से काम करवाते थे। जहां दोनों अध्यापकों को दोनों की जगा पांच-पांच हजार रुपे मासिक में न्यूक कर रखा था। जो वहां जाता था तो डमी अध्यापक अपने आप वो विश्नुगर्ग और मंजुगर्ग बताते थे। तो साथ ही सी मामले को लेकर 12 प्रशाशन के द्वारा विगत दिसंबर माह में विध्याले पहुंच कर कारवाही की गई। दिसंबर महिने में दोनों के बदले प्राइवेट टीचर मिले थे। जहां पर ये दोनों शिक्षक दमपती अनुपस्थित मिले और उनकी जगा प्राइवेट दो महिला और एक कुरुष अध्यापन करवाते हुए पाए गए। जहां पुलिस ने कारवाई करते हुए दोनों डमी अध्यापकों को ग्रपतार कर लिया। साथ ही शिक्षक दमपती में अध्यापिका मज्जुगर को लीव पर बताया गया। लेकिन विश्णुगर के उपस्थित रईश्टर में हस्ताक्षन मिले। जांच में ये भी पता चला है कि शिक्षक दमपती के द्वारा बच्चों के पोशाहार में भी फरजी वाडा कर घोटाला कर भारी भरकम राशी उठाली गई है। इस कारवाई के बाद से ही दोनों शिक्षक दमपती फरार चल रहे हैं। लेकिन अब सरकार के द्वारा इस पूरे मामले को गंभीरता से लेते हुए रकम वसूलने का मामला दर्ज कराया गया है। 2017 में भी 12 कलेक्टर द्वारा दोनों का फरजी वाड़ा पाए जाने पर इंक्रिमेंट रोका गया था। लेकिन सरकार बदते ही कारवाई को दबा दिया गया। राजस्थान के बारा में सरकारी शिक्षक दमपत्ती द्वारा खुद की जगा किराय पर शिक्षक रखकर सरकार को चूना लगाने वाले शिक्षक दमपत्ती पर सरकार अब सक्थ हो गई है। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने सोमवार को शिक्षक तंपत्ती से व्याद सहीत रकम वसुलने के निर्देश दिये हैं और जिला शिक्षा अदिकारी को मामले की पूरी जाँच के आदेश भी दिये हैं। दरसल मेल खड़ी के राज की विध्याले के राजपुरा गाउं के शिक्षक तंपत्ती विष्णुगर्ग और उसकी पत्नी मंजुगर्ग पिछले 20 सालों से एक ही विध्याले में पढ़ा रहे हैं लेकिन खुद स्कुल में नहीं आते बलकि अपनी जगा पर बहुत थोड़ की पैसा वसूलने की बात कही है